जहां एक और आज के समय में ओल्ड एज होम की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है और वहां रहने वाले बुजुर्गों की संख्या में भी भारी इजाफा हुआ है। साथ ही एक माँ बाप के चार बेटे हैं तो वो भी इस युग में चार अलग अलग घरों में रहते हैं। इसे लेकर कई घटनाएं ऐसी भी हैं जो दिल दहला देती हैं। बच्चे अपने माता पिता को सड़क पर ही छोड़कर चले जाते हैं। कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो कुछ दिनों के लिए माता पिता को ओल्ड एज होम में रहने को कहते हैं और इसके बाद फिर पलटकर भी नहीं देखते। ऐसे में Hazaribag का एक परिवार जो करीबन 20 दिनों से अपनी बीमार मां की सेवा में जुटे हुए हैं और खास बात यह भी है कि बीमार मां की स्थिति में अब धीरे धीरे सुधार भी हो रहा है। आपको बताते चलें कि बीमार मां गर्मी, ठंडा, बरसात बारहों माह पूजा पाठ और भजन कीर्तन में लीन रहती थी। वहीं बीमारी के कारण मां इन चीजों से वंचित हो गई। इसे देखते हुए इनके बच्चों ने घर का माहौल ही भजन कीर्तन के साथ धार्मिक कर दिया है। वहीं बेटे बहू, पोते पोती, बेटी दामाद, नाती नातिन सब सेवा के लिए पिछले 20 दिनों से तत्पर हैं।
वो कहते हैं ना कि अगर माँ राज़ी तो भगवान भी राज़ी हो जाता है। अगर माँ के कदमों में जन्नत है तो ये सच कर दिखाया Hazaribag के एक ऐसे परिवार ने कि एक ऐसा दौर चल रहा है जहाँ आजकल लोग अपने बूढ़े माँ बाप को तबीयत ख़राब होने पर उनको ओल्ड एज होम भर्ती करा देते हैं कहीं ना कहीं और उनकी सेवा नहीं करते हैं। लेकिन एक ऐसा परिवार हमारे साथ आज जुड़ा है जो अपनी पूरी श्रद्धा से, पूरी मेहनत से, इनफैक्ट उनकी बेटी, उनकी बहू, उनके बच्चे सब इतनी मेहनत कर रहे हैं, उनकी तबीयत में सुधार भी आ रहा है। चलिए हम बात करते हैं कि कैसे उनकी सेवा की जा रही है और कैसे उनको लगा कि हम घर पे ही उनका इलाज करके उनको अच्छा तबीयत सही कर किया जा सकता है। तो हमारे साथ जुड़े हैं, अपना नाम बताएंगे?
दिनेश नटानी।
और उन, आप माता जी के आप छोटे पुत्र हुए, तो आपको ये कैसे लगा कि आ, हम हॉस्पिटल में नहीं ले जाके घर पे इनका इलाज करें तो ज़्यादा बेहतर होगा?
सबसे छोटे पुत्र हैं। हॉस्पिटल पर न ले जाने का रीज़न ये भी था हम लोग का कि कोरोना काल में इस समय हम लोग बहुत सा देखे कि बहुत सा पेशेंट इस कदर हॉस्पिटल में जो अच्छा से न ट्रीटमेंट होने की वजह से भी बहुत सा केस बिगड़ा था। यही सोचते हुए कि एक तो हमारी माता जी का उम्र भी 92 प्लस है और इस एवज में हम लोग हॉस्पिटल में न भेज करके हम लोग घर में इसलिए सेवा की कि पूरा परिवार इनका सेवा में लगे रहें और इनको इस समय इनकी ज़रूरत थी हम लोगों का, जो हम लोग को पाली पोसी बचपन से, तो हम लोग भी चाहें कि इस समय का सेवा इनको मिलना चाहिए और इसी हक के अनुसार हम लोग इनका घर में ही सेवा किए और सेवा का रिजल्ट आज हम लोग को बहुत अच्छा मिला भी है। और इससे हम आगे और लोगों को भी प्रेरणा देंगे कि किसी भी परिस्थिति में आप सीधे हॉस्पिटल का रुझान ना पकड़े। कभी-कभी छोटा-छोटा केस में भी आदमी हॉस्पिटल चला जाता है, जो केस बिगड़ जाता है। बहुत अच्छी इन्वायरमेंट का भी असर होता है, घर में भी सेवा किया जा सकता है।
बिल्कुल ऐसा आ, मैं बताना चाहूँगा दर्शकों को कि एक ऐसा वक्त चल रहा है कि जहाँ अपने बच्चे अपने माँ बाप को मतलब कि एक बड़े हो जाने पर, बूढ़े हो जाने पर उनको तवज्जो नहीं देते हैं और उनको कहीं ना कहीं वृद्धाश्रम में भर्ती करा देते हैं, उनका ख्याल तक नहीं रखते हैं, घरों से बाहर तक निकाल देते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो इस घर की बहू भी है जो इस तरह से उनकी हेल्प कर रही है, मदद कर रही है, उनसे बात करते हैं कि उन्हें कैसा लग रहा है ये सब चीज़ करने में।
हमें बहुत अच्छा लग रहा है माँ की सेवा करके। माँ की सेवा करना हमारा धर्म है। हमें ये सोचना चाहिए कि हमें माँ की सेवा हमेशा करते रहनी चाहिए, क्योंकि हम उनसे हैं, वो हमसे नहीं। आज हम उनसे पले बढ़े हैं, उनसे उनके संस्कार में जी रहे हैं।
ये तो आपकी बहुत अच्छी संस्कार है, क्योंकि आजकल जितनी भी बहू है वो सास को सास की तरह ही ट्रीट करती है, अपनी माँ नहीं समझती है। तो ये आपको अपने घर से इतनी अच्छी जो आपको मिली है।
वो उन बहुओं की सोच अलग है जो उसी बात सोचते हैं। हमारी माँ हमको इतना प्यार जब करती हैं माँ जैसे, तो फिर हम उनको बेटी से प्यार क्यों ना करें। हर बहू को सोचना चाहिए कि हम उनकी बेटी हैं, बहुएँ नहीं हैं।
बिल्कुल ये सही बात कहा आपने कि कैसे एक बहू भी अपने सास को माँ की तरह उनका ख्याल रखना, उनके कपड़े बदलने, उनके नहाना, दवाइयाँ देना, मेडिसिन्स प्रॉपर तरीके से देना, ये सब कुछ चल रहा है। चलिए हम बात करते हैं उनके बच्चों से भी कि कैसे वो कर रहे।
छोटी पोती श्रेया खंडेलवाल।
श्रेया, तो अभी दादी की तबीयत काफ़ी दिनों से ख़राब है आपकी, तो आप भी उनकी मदद कर रही हैं, उनके ख्याल रख रही हैं, कैसे?
जी। रात में मेरे को इतना अच्छा से माँ बोलती थी बेटा खाना खा ली, बेटा खाना खा ली। हम बोलते हाँ माँ। फिर हम लोग बोलते थे माँ आप भी खा लो, तो बोलती नहीं बेटा मेरे को भूख नहीं है। हम बोलते माँ खा लीजिए ना कुछ, तो बोलती अच्छा तू बोल रही है तो मैं खा लेती हूँ। हम लोग के कहने पे वो जोर देने पे खा लेती है। इतना बीमार है फिर भी वो हम लोग के कहने के हमारा ख्याल रखती है। हमारे से पूछती है कि बेटा तुम अभी भी इस उम्र में वो कहाँ इतना बीमार होने के बाद भी हमसे पूछ रही है कि तुम खाना खाई, तुम स्कूल गई, ऐसे वैसे सब करती है। दिन भर हमारा ही ध्यान रखती है वो।
जब उनकी तबीयत सही रहती थी पहले, कोरोना काल से पहले, तो वो आपसे चीज़ें शेयर करती होंगी, आपको प्यार करती होंगी, तो उनके बारे में पहले की बातें कुछ बताइए।
वो हमसे दिन भर बैठ के बोलती थी बेटा तुम मेरे पास बैठ, हमको टीवी दिखा। उनको टीवी देखने का बहुत शौक है, उनको हमारे साथ बात करना, सारा बात शेयर करना सबसे अच्छा। उनको अपनी रोज़ फ़ोन में <laughs> बोलती है कि बुआ जी से बात करा दो। हम लोग बोलते माँ कितना बात करती है रोज़ रोज़, लेकिन बोलती है बेटा माँ से बात करके मेरा दिल खुश हो जाता है। एक बार दिन में एक बार भी उनसे बात कर लेती है तो वो उनका दिन भर एकदम खुशी रहती है। वो
और वो क्या टीवी में जब वो गाना बजते हैं या भजन बजते हैं तो वो देखती हैं, पसंद आता है उन्हें अभी?
बहुत खुश होके एकदम ताली उली मार के खुश होके ऐसे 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 करती है। बोलती है हरे राम हरे कृष्णा। और भजन देखना उनको बहुत पसंद है। डांस वगैरह का भी उनको बहुत शौक है और खाने पीने का भी हर चीज़ का शौक है।
तो अभी वो खुश होती है जब टीवी पे भजन वगैरह बजता है तो वो उन्हें अच्छा लगता होगा।
हाँ, अभी भी उसी के हमारे बात करने के वजह से, डांस वांस करने के वजह से उनके इतना इम्प्रूवमेंट आया है कि वो देख के इतना खुश होती है। इस वजह से वो अब अपने तबीयत पे सुधार कर पाई हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। चलिए हम बात करते हैं कि बेसिकली ये ऐसी खबर है कि हम इससे बहुत कुछ सीख सकते हैं कि ऐसा परिवार जो अपने माँ का ख्याल इतने तरीके से रख रहा है, इतने अच्छे से रख रहा है। मेरे साथ निशांत है जो सबसे पहले इस खबर को लाए थे, दिखाए थे hazaribag वासियों को। साथ साथ इनफैक्ट पूरे भारत में ये खबर काफ़ी चर्चित है। तो बात करते हैं निशांत को कैसे पता चला आपको ये बात?
अ, मैं hazaribag से हूँ, लोग तो जान ही रहे हैं और अपना काम भी है अवेयरनेस मोटिवेशन फैलाना, जो मैं अक्सर अपने वीडियोस के माध्यम से करता हूँ। मैंने भैया के एक फ्रेंड हैं अजय दास, उनको एक फेसबुक प्रोफाइल पे उनका वीडियो देखा एक मिनट का, तो इंस्टेंटली मुझसे रहा नहीं गया और मैंने फिर भैया को रात में ही कॉल किया कि मुझे इनके यहाँ जाना है। hazaribag के होने के नाते अगर ये रांची भी रहते या hazaribag के आसपास भी होते तो मैं ज़रूर जाता और वहीं से फिर ये सिलसिला शुरू हुआ। एक मैसेज जो मैं अपने वीडियोस के माध्यम से स्क्रिप्ट बना कर करता हूँ, उसको मैंने साक्षात देखा, तो ये तो मेरा फ़र्ज़ था कि दुनिया के सामने आना चाहिए।
बिल्कुल निशांत ने जो बात कही है अभी कि ये कुछ भी रियलिटी में स्क्रिप्टेड नहीं है। हम एक ऐसे परिवार के साथ जुड़े हैं जो पूरा परिवार और पूरे अपने दिल से अपनी माँ की जो ख्याल रखना, उनकी एक एक चीज़, एक एक बातों का ध्यान रखना। इनफैक्ट जब माँ सोई रहती हैं, लेटी रहती हैं, तो साथ मिलके भजन गाना ये उनको काफ़ी सुकून देता होगा कहीं ना कहीं। तो मैं पूरे भारतवासी से, इनफैक्ट जो भी hazaribag वासी है पूरे भारत सहित, अपनी माँ का ख्याल रखें, क्योंकि अगर माँ आपसे राज़ी हो जाएंगी तो भगवान भी आपसे राज़ी हो जाएगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमसे जुड़ने के लिए। मैं अदनान।